चतरा के गिद्धौर थाना क्षेत्र के अंतर्गत सिंधुआरी गाँव में अंधविश्वास ने जोरदार दस्तक दी है। यहाँ ओझा और गुनी के चपेट में आकर एक युवक के मानसिक रूप से बीमार होने का सनसनीखेज मामला प्रकाश में आया है। आरोप युवक के तथाकथित दोस्तों पर ही लगा है। इस बाबत पीड़ित युवक के परिजनों ने गिद्धौर थाना में आवेदन देकर आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई कर इंसाफ की गुहार लगाई है। परिजनों के अनुसार सोनू दांगी नामक युवक करीब पंद्रह दिन पूर्व मानसिक रूप से बिल्कुल स्वस्थ था, लेकिन गाँव के ही उसके दो दोस्त विक्रम दांगी और उसके भाई वीरेंद्र दांगी उसे एक मजाक में ले गए थे, जहाँ से लौटने के बाद सोनू न सिर्फ मानसिक रूप से बीमार हो गया, बल्कि अपने अजीबोगरीब हरकतों से उसने पूरे परिवार को सदमे में डाल रखा है। स्थिति यह है कि कल तक स्वस्थ रहने वाले नौजवान को आज उसका ही परिवार न सिर्फ रस्सियों में बाँध कर रखने को मजबूर हो गया है, बल्कि उसकी जिंदगी एक कमरे में ही ताले की बेड़ियों में सिमट कर रह गई है, जिसके बाद गिद्धौर थाना पुलिस पूरे मामले की जाँच में जुट गई है। हालाँकि इस मामले में पुलिस पदाधिकारी अभी कुछ भी कहने से कतरा रहे हैं।
ग्यारह तारीख को शाम छः बजे और मेरा भाई बिल्कुल स्वस्थ था और उसका एक दोस्त विक्रम था, गाँव में ही है, जो बिल्कुल अस्वस्थ स्थिति उसका कुछ था। तो विक्रम का भाई वीरेंद्र, वो वीरेंद्र आया घर पे और सोनू को लेके गया। ख्याल से वो चला गया और वो जाने के बाद दूसरे दिन भी हमने संपर्क तुरंत किया कि सोनू कब आएगा। वीरेंद्र बोला कि जब दूसरी गाड़ी जाएगी यहाँ से या लोग यहाँ से वापस आएँगे तो आपका भाई चला जाएगा। उस बीच में गाड़ी भी वापस आई वहाँ से, मेरा भाई नहीं आया। मैंने ड्राइवर से भी संपर्क किया जो गाड़ी गई थी, तो ड्राइवर बोला कि फिर हम लोग दोबारा जाएँगे, यहाँ के कुछ लोग जाएँगे तो उनके साथ आपका भाई आ जाएगा। यही प्रक्रिया चलता रहा। दो चार पाँच दिन छः दिन बीत गया। हमने काफ़ी प्रेशर और दबाव दिया तो उन्होंने बोला कि आपका भाई सोमवार को आ जाएगा। सोमवार को ना आने कर शनिवार को ही मेरा भाई घर पे आ गया। जब मेरा भाई घर पे आया, बिल्कुल अस्वस्थ स्थिति था, उसका माइंड बिल्कुल अल्टरनेट था, कुछ भी किसी को समझ नहीं रहा था। हम सभी को मतलब उसका एक पागल किस्म की जो होती है उसकी हरकत पूरी हो रही थी। हमने कई मेडिकल्स कई जगह सलाह लिया तो डॉक्टरों ने उसको कांके रेफ़र कर दिया। हम यह जानना चाहते हैं, हम मीडिया से, सरकार से यह दरख्वास्त करते हैं कि हमारी आवाज़ सरकार तक पहुँचे और हमें न्याय मिले कि हमारे भाई के साथ क्या हुआ, क्या एक गलत हरकत हुआ है कि मेरा भाई कल बिल्कुल स्वस्थ फिट है और आज बिल्कुल इस स्थिति में है।
उस परिवार सभी को देखते हुए मैंने थाना प्रभारी, मैंने अपने लोकल थाना गिद्धौर में भी मैंने आवेदन दिया हूँ कि इस पर कड़ी कार्रवाई करते हुए हमारे, हमें एक सच्ची न्याय मिले। इस बीच प्रशासन ने भी अभी कोई कार्रवाई नहीं की है। हम न्याय की गुहार करें, हम सभी परिवार गरीब है, हम इलाज के लिए भी सक्षम नहीं है कि हम एक अच्छे हॉस्पिटल में इलाज करा पाएँ। रहे हैं कि जो भी दोषी है उनको कड़ी से कड़ा कड़ी सज़ा मिले और हमें न्याय मिले कि इसके पीछे किन लोगों।
हम मजार में सोनू के देखे थे और सोनू के सोनू साथ विक्रम को देखे थे। हाथ अथी कान कान में कान लगा के मतलब दोनों था। तो हम भी हम सोनू को पूछे कि सोनू यहाँ आया अकेले? तो बोलता है ना हम मतलब अथी विक्रम के साथ आए हैं। नहीं हम तो देखे हैं सोनू मतलब वहाँ मजार में हम गए थे बहन के लेके वहाँ हम देखे हैं सोनू को और विक्रम के साथ है दोनों।
अच्छा जिस जिस समय आप देखे थे सोनू को उस समय उसका स्थिति क्या था?
उस समय ठीक था ठाक था मतलब हमसे बात हुआ कि हम बोलबो किए कि सोनू अकेले आया है? तो वो बोला कि नहीं हमसे।